नमस्कार, मैं Dr. Mitali धनावडे और आपका आयूरवेदा with Dr. Mitali इस चैनल में स्वागत करती हूँ तो लास्ट वीडियो में हमने देखा कि कॉपर के बरतन में पानी रखके पीने से हमारे शरीर को क्या-क्या फाइदे होते हैं और किन-किन व्यक्तियों ने कॉपर के बरतन में इसे पानी रखके पीना चाहिए तो ये वीडियो में हम लोग स्पेसिफिकली देखेंगे कि किसने कॉपर के बरतन में पानी पीना अवोइड करना चाहिए तो there are two main criteria's first is pregnant lady, second is the couple who is trying to conceive, like pre-conception phase मतलब जो couple, जो बेबी पाने की चाहा रखते हैं, जो संतती पाने की चाहा रखते हैं या या बेबी रखने के लिए try कर रहे हैं तो इन लोगों ने कॉपर के वेसल में पानी पीना अवोइड करना चाहिए female partner as well as the male partner should avoid तो इसका reason ये है कि कॉपर has proven spermicidal action copper ये गर्भो पगाते कर हैं, मतलब गर्भ के अच्छा गर्भो उत्पन होने के लिए जो properties चाहिए तो उनके opposite कर्म ये copper दिखाता है तो जो sperms रहते हैं, जो शुक्राणू रहता हैं, उनके लिए ये portion या portion कारक वातावरें नहीं पैदा करता male partner जो है, उन्होंने भी अगर आप बच्चा होने के लिए ट्राइ कर रहे हो तो एक साल पहले से ही अगर आपको आदत है copper वसल में पानी पीने की तो one should avoid drinking water from copper वसल और during pregnancy भी आपको copper के बरतर में रखके पानी नहीं पीना चाहिए, बहुत सारे pregnant ladies copper लोगों का इसके उपर ये सवाज रहता है हमेशा कि copper तो हमारे शरीर की गर्मी बाहर निकालता है तो it should be good for pregnant lady, but this is not true, अब आप copper हाथ में या पैर में या कड़ा ऐसे जगा पे पहनते हो या outside body पहनते हो जिससे आपके body में से जो heat है वो copper बाहर खीश के लेता है लेकिन अगर आप copper का incorporated जो water रहता है copper का जो पानी रहता है वो अगर body के अंदर डालोगे तो वो बाहर की भी heat खीच कर आपके body में लाएगा और pregnancy के लिए या अच्छी pregnancy रहने के लिए आपके body में शीतता या शीतबुन रहना थंडापन, सौमिता इनकी ज़रूरत रहती है So one should avoid drinking water from copper vessel or the water stored in copper vessel during pregnancy and a year prior to conception So मुझे लगता है कि ये वीडियो से आपके दिमाग में से जो doubts थे copper vessel के बारे में वो almost clear हुए रहेंगे ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर जादा से जादा लोगों तक पहुचाने की कोशिश करना क्यूंकि correct information हर एक तक पहुचना is very necessary So yes, और भी कुछ queries हो तो आप comment box में डाल सकते हो Next video भी copper के बारे में है Stay tuned for the next video और अगर आपने अभी तक चैनल सब्स्राइब नहीं किया हो तो जरूर कर दीजिए Stay healthy, stay fit, thank you